बांग्लादेश, ढाका यूनिवर्सिटी में देर रात भारत के खिलाफ छात्रों का प्रदर्शन, कही कई बातें। बांग्लादेश और भारत के बीच आए दिन कुछ न कुछ ऐसा हो रहा है, जिससे दोनों देशों के संबंधों में अविश्वास बढ़ता ही जा रहा है। सोमवार की रात ढाका यूनिवर्सिटी के कैंपस में सैकड़ों छात्रों ने भारत विरोधी नारे लगाते हुए विरोध प्रदर्शन किया। इस विरोध प्रदर्शन में कई छात्र संगठन के छात्र शामिल थे। सोमवार को अगरतला में बांग्लादेश के उपोच्चायोग के कैंपस में तोड़फोड़ और राष्ट्र ध्वज उतारने के खिलाफ इन छात्रों ने आक्रामक विरोध प्रदर्शन किया। ढाका यूनिवर्सिटी में हुए विरोध प्रदर्शन का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। बांग्लादेश के अंग्रेजी अखबार द डेली स्टार के अनुसार ढाका यूनिवर्सिटी में एंटी डिस्क्रिमिनेशन स्टूडेंट्स मूवमेंट और बांग्लादेश छात्र अधिकार परिषद के छात्र देर रात जुटे थे। ढाका यूनिवर्सिटी के छात्रों ने भारत के रुख की आलोचना करते हुए कहा कि भारत की सरकार ने शेख हसीना के साथ संबंधों को आगे बढ़ाया, न कि बांग्लादेश के लोगों के साथ। इन छात्रों ने आरोप लगाया कि भारत शेख हसीना के सत्ता से बाहर होने से खुश नहीं है।